हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं भाजी बनाने जा रही हूँ चने की भाजी। तो देख सकते हैं मैं भाजी को अच्छी तरह से झटकार रही हूँ ताकि उसमें कोई कीड़ा ककट ना रहे। तो देख सकते हैं मैं झटकार झटकार के भाजी को एक दौरियों में निकाल लेती हूँ। तो आप लोग बताइए कि आप लोगों को किस किस को चने की भाजी पसंद है? हमको तो भाई चने की भाजी बहुत पसंद है, इसलिए हम जल्दी जल्दी फटकार लिए लेते हैं और फिर बनाएँगे नए चावलों के साथ भाजी।
आज हमारे घर बन रही है चना की भाजी। तो हम गैस से भाजी।
तो ये देख सकते हैं हम जल्दी जल्दी सारी भाजी को फटकार कर रख लेते हैं। वैसे ठंडी का समय है, इल्ली सिल्ली तो नहीं लगी है, लेकिन फिर भी इसे झटकारना अपना काम है ताकि अच्छी तरह से झटक जाए और अपनी भाजी जो है ख़राब नहीं हो। तो ये हमने सारी भाजी को हम कर लेते हैं, झटकार कर साफ़ कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं चने की भाजी हम झटकार लिए सारी भाजी को। तो आप लोग बताइए कि आप लोगों को किन किन को चने की भाजी बहुत ही पसंद है। तो ये मेरा काम, एक काम से तो मैं हो गई फुर्सत। अब इसमें लगाऊँगी मैं पुटकी, और कोई कोई लोग पैना भी रख लेता है। वैसे पुटकी को मैं करूँगी गीला, पानी में उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे, गीला कर लेंगे। और फिर ये रख ली मैं थाली, और थाली के ऊपर बिछाऊँगी पुटकी। वैसे आगे जल नहीं रही थी, अधन रखा था हमने। तो ये हम पूरी भाजी को ए, एक कपड़े पे रख देंगे और उसकी पुटकी या पुटकिया जो भी बोलते हैं उसको बांध लेंगे। तो ये देख सकते हैं हमने भाजी को बांध लिया। अब ये बफ रही है हमारी भाजी। तो ये आग जल रही है, यहाँ हमने चावल बीन रहे हैं, नए चावल हैं हमारे। तो ये धीरे धीरे हमारी पुटकी आ रही है, पूरी तरह से भाजी बफ जाएगी तब हम उसको निकाल लेंगे। चावल में देख रहे हैं कि कोई कंकड़ पत्थर तो नहीं है, तो ये हम छोटे छोटे कंकड़ पत्थर जो हैं उनको निकाल ले रहे हैं। तो भाजी हमारी बफ चुकी है। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमारी भाजी बफ गई है। अब हम इसको पीसना शुरू करेंगे। उससे पहले हम चावलों की पुटकी भी रख लेंगे, क्योंकि इसे हमारे यहाँ चौवा का चावल नहीं खाते हैं, इसलिए हम उसको पुटकी रख के चावल बनाते हैं, क्योंकि इसे पुटकी रख के चावल बनाने में काफ़ी सौंद आता है चावल। तो ये हमने बांध ली पुटकी। तो ये हमारी पुटकी रख ली। अब ये हम रख दिए आधन में। अब हमारी पुटकी जब अच्छी तरह से हो जाएगी तब हम इसको फोड़ देंगे और इसका निकाल लेंगे मार। तब तक हम चलते हैं अपनी भाजी की ओर। तो भाजी को बारीक पीस लिया जाए और एक साइड हमने भाजी को मूंद दिया है ताकि भाजी गरम की गरम रही है, ठंडा ना हो, क्योंकि इसे ठंडी हो जाती है तो फिर वो पिसती नहीं है। और एक साइड हम चलते हैं भाजी को पीसने के लिए। तो ये हम पीस रहे हैं भाजियों को। काफ़ी पीसने में काफ़ी मेहनत लगती है। कोई कोई मिक्सी का उपयोग करता है, लेकिन हम सिलपट्टे का उपयोग कर रहे हैं। तो ये हम पीसना शुरू कर दिए भाजी।
तो ये हमारी पुटकी हो गई थी और पुटकी फोड़ने के बाद हम निकाल लेते हैं माड़, जिसमें घोल के भाजी को बनाएँगे। तो ये हमने पूरा माड़ निकाल लिया है। तो ये देख सकते हैं धीरे धीरे सारा माड़ निकाल लेंगे चावल से, ताकि चावल गीला भी ना हो और हमारी भाजी भी अच्छी बन जाए, चावल भी एकदम फरहर बन जाए। तो ये सारा माड़ हमने निकाल लिया है। भाजी पीसने के बाद आदा और मिर्ची को हम पीस लेंगे, क्योंकि इसे हम लहसुन खाते नहीं हैं तो लहसुन का उपयोग नहीं करेंगे, लहसुन को कर देंगे स्किप। तो ये हमारा पेस्ट हो गया है तैयार। तो इस पेस्ट को हम मिला देंगे भाजी में, ये देख सकते हैं। तो हम पूरा सिलपट्टा से पूरा जो मिश्रण है अदरक और मिर्ची का, उसको हम सीधा इकट्ठा कर लेंगे उंगली के साथ से और अच्छे से इसको निकाल लेंगे। तो ये हमने पूरा निकाल लिया है मिश्रण। अब डाल देंगे इसको भाजी के ऊपर। तो ये देख सकते हैं, अब हम तैयारी करेंगे बघार लगाने की। तो ये देख सकते हैं राई, मेथी और हींग मैंने रखी हुई है, साथ में तिली है और मिर्चा है और साथ में नमक भी है जो हम भाजी में डाल देंगे। तो ये हमने भाजी को माड़ में घोल लिया है और ये एक साइड हमारी कढ़ाई चढ़ी हुई है और कढ़ाई में अब हम लगाएँगे अच्छी तरह से बघार। तो ये देख सकते हैं आगे कितनी अच्छी जल रही हमारी कढ़ाई, काफ़ी गर्म हो चुकी है और इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक डालने के बाद अच्छे से खो देंगे इसको। तो ये मिक्स हो गया है हमारा नमक। नमक के बाद अब हम चलते हैं बघारने की ओर। तो ये हम मिर्ची डाल देंगे पहले और मिर्ची जैसी थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी तो हम तिली भी साथ में डाल देंगे। तिली भी अच्छी सी लाल हो जाए फिर तिली को, तिली के बाद हम डालेंगे उसमें आ, मेथी, राई और हींग। लास्ट में डालेंगे हम हींग। पहले डाल देंगे हींग को तो स्वाद नहीं आएगा। ये देख सकते हैं अभी हमारी राई जल रही है। ये सब अच्छा से तड़का जब अच्छे से भून जाएगा, फ्राई हो जाएगा, तब इसमें हम लगा डालेंगे अपनी भाजी और भाजी डालने के बाद सीधे डायरेक्ट उसको मून देंगे। तो ये देख सकते हैं ये हमने भाजी को मून दिया, ये लग गया हमारा बघार। ये देख सकते हैं भाजी कितनी सुंदर और देखने में लग रही है। थोड़ा गर्म हो जाने के बाद हम भाजी को साइड में उतार लेंगे। तो ये हमारी भाजी हो गई है और साइड में बन गया है ये नया चावल। तो नए चावल बनने के बाद ये हमने परोस ली है थाली। तो देख सकते हैं चावल और भाजी। आप लोग बताइए कि आपके यहाँ भाजी कैसी बनाई जाती है। हम लोग दो प्रकार से बनाते हैं, पहला तो पीस कर और दूसरा तो।